Plus two class students, आज हम आपका फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे chemistry का सॉलिड स्टेट्स। तो आपने मैटर की बहुत सारी थ्री स्टेट्स के बारे में पढ़ा है आपकी प्रीवियस क्लासेस में बेटा। First one is solid and liquid and gases. तो आपने इनके मॉलिक्यूल्स के बारे में भी पढ़ा है, किस गैस के कैसे होते हैं, उन सब के बारे में पढ़ा हुआ है। तो आज हम पढ़ेंगे बेटा आपके मोस्टली solid state के बारे में। तो हम इस चैप्टर में आपका solid state के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आपने गैसेस के जो मॉलिक्यूल्स के बारे में पढ़ा है कि मॉलिक्यूल्स उनके बहुत ज़्यादा दूर दूर होते हैं और सॉलिड में मॉलिक्यूल्स क्लोजली पैक्ड होते हैं पार्टिकल्स उनके, और लिक्विड में उसमें थोड़ी सी मैक्सिमम डिस्टेंस होती है एट कंपेयर टू सॉलिड। तो नेक्स्ट है आपका फर्स्ट वन इज सॉलिड। तो what is solid? Solids are the state of matter. तो जो क्या करती है, ये क्या है, स्टेट ऑफ मैटर है, जिसमें क्या है, which is the constituting particles are arranged very closely. तो जो हमारे पार्टिकल हैं वो बहुत ही क्लोजली अरेंज किए हुए होते हैं इसमें। The constituent particles can be atom. तो जो पार्टिकल्स होते हैं हमारे वो एटम भी हो सकते हैं, मॉलिक्यूल्स भी हो सकते हैं, आयंस भी हो सकते हैं। तो next one is properties of solid. तो क्या क्या प्रॉपर्टीज़ हैं? They have definite mass, volume, shape, compressible and rigid. तो ये सारी इनकी प्रॉपर्टीज आ गई। और next one is intermolecular distance. तो इनमें इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस होती है लेकिन वेरी शॉर्ट होती है, क्योंकि मॉलिक्यूल्स क्लोज क्लोज पैक हैं। अगर इसके मॉलिक्यूल क्लोज क्लोज पैक होंगे तो डिस्टेंस क्या होगी, कम होगी। Hence the intermolecular forces are strong. तो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेज क्या होंगी इसमें, स्ट्रांग होंगी, और पार्टिकल्स का क्या होगा, फिक्स प्रोपोर्शन होगा। Sand can only oscillate about their mean positions. तो नेक्स्ट है आपका बेटा classification on of the on the basis of arrangement of a constituent particle. तो अभी हम इसकी क्लासिफिकेशन करेंगे। तो फर्दर बेटा जो हमारे सॉलिड्स हैं इसकी टू टाइप्स हैं। First one is our crystalline solid and second one is amorphous. तो यहाँ पे ये देखो, मैंने crystalline और amorphous की एक स्ट्रक्चर शो की गई है। तो जो क्रिस्टलाइन्स होते हैं इसमें क्या होता है, आपके मॉलिक्यूल्स का फिक्स्ड लॉन्ग रेंज ऑर्डर होता है, मतलब फिक्स उनकी एक लाइन वाइज सेटिंग होती है। तो मीन आप ऐसे बोल सकते हो, जैसे आप क्लासरूम में बैठे हो, क्लासरूम में आपने आ, मैंने जैसे क्लासरूम में टेन स्टूडेंट्स को हर एक बेंच पे टू टू बच्चों को बैठा दिया, मतलब प्रॉपर ऑर्डर हो गया, हर हर एक बेंच में टू टू बच्चे बैठे हुए हैं, मीन प्रॉपर डिसिप्लिन है, मॉलिक्यूल्स एक जगह पे प्रॉपर फिट है। तो नेक्स्ट इज आपका amorphous में क्या है, amorphous में इसके अपोजिट होता है। जैसे वो वाले बच्चे बहुत ज़्यादा शरारती है, कोई इधर बैठा है कोई उधर बैठा है, तो किसी बेंच पे तीन बच्चे बैठे हैं, किसी बच्चे पे किसी बेंच पे फोर बच्चे बैठे हैं। तो ऐसे मतलब क्या है, उनका डिसऑर्डर है। और इसमें प्रॉपर crystalline में प्रॉपर मॉलिक्यूल्स की अरेंजमेंट है। ये वाली आप एग्जांपल कंसीडर कर सकते हो।
नेक्स्ट वन इज तो crystalline सॉलिड्स। तो crystalline जैसे मैंने अभी आपको बताया, crystalline सॉलिड्स में पार्टिकल्स ऐसे होंगे बेटा, ये देखो प्रॉपर इनकी सिमेट्री है, लाइन में शो हो रही हैं। और एग्जाम्पल ले सकते हो टेबल सॉल्ट। तो टेबल सॉल्ट में आप देखते हो कि इनके जो मॉलिक्यूल्स है, सभी मॉलिक्यूल्स का साइज़ क्या होता है, पार्टिकल्स का इक्वल होता है। आप देखते हो नमक को उठाकर देखना, सभी जो आपके इसके दाने होंगे उनका साइज़ इक्वल होगा। This is the our crystalline solid. तो सेम साइज़ है, लॉन्ग रेंज ऑर्डर है उनका, प्रॉपर मतलब ऑर्डर है। तो नेक्स्ट वन इज योर इसके करेक्टरिस्टिक्स। तो करेक्टरिस्टिक्स क्या है अभी इसकी, तो first one is our characteristics. तो इसमें क्या होता है, large number of small crystals होते हैं, लार्ज नंबर बहुत सारे क्रिस्टल्स होते हैं। मीन उनकी ज्योमेट्रिकल शेप होती है, प्रॉपर शेप प्रोवाइड होती है उनकी, क्या शेप है crystalline सॉलिड्स में। तो next arrangement of a constituent particle is a regular throughout the solids. तो लॉन्ग रेंज ऑर्डर होता है, बहुत सारे मॉलिक्यूल्स है, पार्टिकल्स हैं हमारे, तो इसका क्या है, लॉन्ग रेंज ऑर्डर है। Next is that is a fixed constituent particle repeat itself periodically over the entire range of solid. तो क्या होता है, इनका फिक्स्ड अरेंज, फिक्स्ड पैटर्न होता है कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स का। और क्या होता है, इंटीरियर रेंज ऑफ सॉलिड होती है, मतलब प्रॉपर उनकी रेंज डिफाइन होती है बच्चे। तो नेक्स्ट इज इनका शार्प मेल्टिंग पॉइंट होता है, मतलब क्योंकि इनके मॉलिक्यूल्स फिक्स हैं उनके बारे में हमें पता है, तो इनका क्या है, शार्प हमारा मेल्टिंग पॉइंट है। तो next is anisotropic in nature. तो एनाइसोट्रॉपिक के बारे में मैं आपको आगे बताती हूँ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये समझ लो एनाइसोट्रॉपिक होते हैं ये नेचर में। और एनाइसोट्रॉपी क्या डिफाइन करती है, anisotropy is a different in properties when measure along different axis. तो जो हमारे पास इसके एक्सिस होते हैं, तो जब भी आप उसको इसके एक्सिस के अकॉर्डिंग मेजर करोगे मॉलिक्यूल्स को, तो आपको हर एक जो एक्सिस है उसकी डिफरेंट प्रॉपर्टीज शो होंगी, ठीक है। तो crystalline शो करते हैं different properties. Okay, crystalline solid show different value of some of the physical properties like electrical resistance, refractive index. When measured along the different direction, the anisotropy arise due to the different arrangement of different direction. तो anisotropy arise होती है कि हमारे पास डिफरेंट अरेंजमेंट है, डिफरेंट डिफरेंट हमारे पास पार्टिकल्स की जो डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन शो हो रही है। तो नेक्स्ट इज क्रिस्टलाइंस में atom vibrate in a place in a fix pattern. तो क्रिस्टलाइंस में जो एटम है वो वाइब्रेट करते हैं फिक्स पैटर्न में। तो एट amorphous में क्या है, वो मोर रैंडमली अरेंजमेंट होती है, कहाँ पे भी मूव करते हैं। तो नेक्स्ट इज amorphous. तो amorphous में क्या है, तो ये क्या होते हैं, सॉलिड्स होते हैं। Solids are made of randomly orient atom ions molecule do not form defined pattern. तो इनका क्या है, डिफाइंड पैटर्न नहीं है, प्रॉपर पैटर्न नहीं है, ठीक है। तो next is amorphous material have order only within a few atomic और मॉलिक्यूलर डायमेंशन। तो इनके क्या है, मटेरियल ऑर्डर है और फ्यू एटॉमिक, एटॉमिक और मॉलिक्यूलर डायमेंशंस है, डिफरेंट डिफरेंट डायमेंशन जो होती है इसमें।
नेक्स्ट इज इनका क्या है, लॉन्ग ऑर्डर नहीं है, जैसे मैंने आपको बताया कि उनका फिक्स लॉन्ग ऑर्डर नहीं है। तो जैसे मतलब इसमें मैंने आपको बताया कि जैसे कहीं पे भी मॉलिक्यूल्स फिट है, लॉन्ग ऑर्डर नहीं है इसका। तो एग्जाम्पल ले सकते हो सिलिकॉन, प्लास्टिक एंड ग्लास, इनकी कोई भी शेप हो सकती है, तो ये आप इसकी एग्जाम्पल्स ले सकते हो। ये यहाँ पे ये देखो पार्टिकल्स को, मॉलिक्यूल्स को शो किया गया, डिफरेंट अरेंजमेंट है इनके, पैटर्न नहीं है इसमें कोई। नेक्स्ट इज हाँ, हम इसकी एग्जाम्पल ले सकते हैं ग्लास। तो ग्लास के क्या क्या करेक्टरिस्टिक्स है, हार्ड होता है, यूजली ट्रांसपेरेंट होता है, primarily compose silica with the various amount of element oxides, तो ब्रिटल होता है और, अ, इसमें एग्जिबिट करता है कॉन्चोडियल फ्रैक्चर्स। तो ये इसकी प्रॉपर्टीज हो जाते हैं। तो ये देखो अरेंजमेंट शो की गई है मैंने amorphous एंड क्रिस्टलाइंस की। तो ये क्या है हमारी क्रिस्टलाइंस की अरेंजमेंट है और ये हमारी amorphous की। तो देखो कैसी अरेंजमेंट्स है, तो इससे आपको अभी क्लियर हो चुका है ना सॉलिड्स एंड amorphous हमारे क्या है क्रिस्टलाइंस। तो नेक्स्ट है डेफिनेशन ऑफ अनाइसोट्रॉपी, आइसोट्रॉपी। तो अनाइसोट्रॉपी में क्या होता है अभी हमने डिस्कस किया। तो जो amorphous है हमारे आइसोट्रोप होते हैं, तो ये वाला आपका देखो अनाइसोट्रॉपी क्या होती है, properties of being depend on the direction. तो ये प्रॉपर्टीज डिपेंड करती है डायरेक्शन पे। आइसोट्रॉपी इंडिपेंडेंट होती है डायरेक्शन में, डिफरेंट प्रॉपर्टीज होते हैं डिफरेंट डायरेक्शन में, सिमिलर प्रॉपर्टीज होते हैं डिफरेंट डायरेक्शन में। Material have more than one refractive index, तो मटेरियल का वन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वैल्यूज फिक्स होती है, इसमें ज़्यादा हो सकती है, सिंगल रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है। तो all crystals, crystals would come material इसमें एग्जांपल ले सकते हो। तो क्रिस्टल विद क्यूबिक सिमेट्री, तो जैसे ग्लास, ये इसकी एग्जांपल ले सकते हो। नेक्स्ट वन ये देखो नाइसोट्रॉपी मैंने शो किया, तो ये देखो इसमें क्या है अरेंजमेंट कैसे शो हो रही है और आइसोट्रॉपी में एक लाइन में अरेंजमेंट शो हो रही है। तो नेक्स्ट मैं आपको इसकी हेल्प से बताती हूँ, आपको इस डायग्राम की हेल्प से आएगा। जैसे मान लो ये हमारी क्या है, ये हमारी अरेंजमेंट है। आपने, हमने बोला क्रिस्टलाइंस में एक फिक्स अमाउंट होता है कि हमारे पार्टिकल्स कैसे सेटअप होंगे। तो ये देखो ये हमारा एन ए है मान लो, तो ये देखो ये मैंने खाली शो किए हुए हैं यहाँ पे, और यहाँ पे ये देखो ब्लू लाइन शो की गई है। तो जब भी मैंने इसको एक्सिस के थ्रू कट किया तो मेरे पास क्या अरेंजमेंट आ जाता है, एक तरफ ये देखो ब्लू वाले आ जाते हैं, एक तरफ ये आ जाते हैं। तो नेक्स्ट मैंने जब ये वाई एक्सिस पे किया तो अलग अरेंजमेंट आ जाता है। तो मीन डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में, मीन डिफरेंट डिफरेंट एक्सिस में डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन शो कर रहा है ये। अभी क्लियर हुआ। तो लेकिन आइसोट्रॉपी में ये ऐसा, एनाइसोट्रॉपी में ऐसा नहीं हो, ऐसा एनाइसोट्रॉपी में ये देखो डिफरेंट डिफरेंट अरेंजमेंट शो हो रहे हैं। तो आइसोट्रॉपिक में ऐसे नहीं होता, यूनिफॉर्म स्ट्रक्चर होती है क्योंकि उनकी डेफिनेट स्ट्रक्चर ही नहीं होती उसमें। हर एक साइड में जब भी जहाँ से मॉलिक्यूल्स कट करोगे आप सेम ही आएगा, क्योंकि ये देखो यहाँ पे तो अलग अलग शो हो रहे हैं और इसमें देखो सेम शो हो रहे हैं, ये इन दोनों में डिफरेंट है। अभी आपको ये क्लियर हुआ, कोई प्रॉब्लम है इसमें बेटा?
तो नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ crystalline सॉलिड्स, तो ये हम आपकी नेक्स्ट वाली क्लास में डिस्कस करेंगे। This is very important, यहाँ तक आ, तक आपने अच्छे से करना है। Thank you.